नमस्कार दोस्तों, Bliss Trading के डेली एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट Wednesday को कैसा मोमेंटम कर सकता है, किस डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। गाइज आप हमारा कल का वीडियो देखिए, मैंने क्या क्या कहा था और हमारे लेवल किस तरह से काम किए हैं। ठीक है, मैंने क्लियर कट कहा था कि अगर मार्केट गैप डाउन खुलती है, खुलने के बाद 350 को अगर तोड़ती है तो हम लोग और नीचे के पोजीशन देखेंगे। नीचे के लेवल मैंने क्या शेयर किया था, 350 टूटेगा तो 250, 250 टूटेगा तो 200। आप देखेंगे एग्जैक्ट हमारे लेवल में मार्केट ने किस तरह से काम किया। फर्स्ट हाफ में ही हमको लगभग 200 तक के लेवल मिल गए। यहाँ से फिर मार्केट ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके वन साइड मार्केट ने आज का जो हाई है, मतलब आज का जो ओपनिंग था उसके भी ऊपर मार्केट ने क्लोजिंग दिया है। ठीक है, तो एक तरह से ये पॉजिटिव साइन तो है, लेकिन प्रीवियस डे का जो हाई था मार्केट उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दी है। ठीक है, हम्म, थोड़ा सा पॉजिटिव साइड आई है मार्केट। अब हम लोग को कैसे ट्रेड करना है आगे चलिए देखते हैं फाइव मिनट चार्ट्स में। ठीक है, मान लीजिए मार्केट कल फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद 420 के ऊपर चलना शुरू होती है। ठीक है, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद 420 के ऊपर चलना शुरू होती है, तब हम लोग हमारा जो पहला टारगेट रहेगा वो लगभग लगभग 480 का रहेगा। ठीक है, ये 480 तक के टारगेट हम लोग देख सकते हैं। फिर 480 के बाद हमारा जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो 520, 520 के बाद फिर अगेन 580 तक के टारगेट हमको देख सकते हैं निफ्टी में। ठीक है, मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा सेलिंग मोड था, सेल ऑन राइस पे था, है ना। डाउन साइड हमें अच्छा टारगेट मिला लेवल टूटने पे। अब यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा रिकवरी दिखा रही है, अगेन हम लेवल पे ही काम करेंगे। ठीक है, जो लेवल हम शेयर कर रहे हैं आप उनके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे ही काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जैसे कि हमारे प्रीवियस एनालिसिस पे हो रहा है। ठीक है, तो अगेन 420 टूटेगा तो 480 तक के टारगेट हमारा पहला रहेगा, 480 के बाद हमारा 520 तक रहेगा। जो लोग यहाँ पे एंट्री लेके एंट्री लेके 480 तक अचीव कर लेंगे वो लोग अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं ऊपर के लिए। ठीक है, या फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुल के नीचे चलना शुरू होती है। ठीक है, नीचे चलने के सिनेरियो में जब तक मार्केट, ये देखिए पहले 350 था, अब यहाँ पे 320 कर लेते हैं। ठीक है, जब तक मार्केट 320 के नीचे नहीं आता, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद 320 के लेवल को नहीं तोड़ती, तब तक हम लोग नीचे का कोई भी लेवल नहीं देखेंगे। ठीक है, 320 तोड़ेगी तो अगेन 250, 250 के बाद 200, तो यही हमारा डाउन साइड के लेवल सेम है। ठीक है, लेकिन इस बार 350 से हमको 320 का लेवल मिल गया है, जो कि नीचे ब्रेकडाउन होने पे हम लोग पुट साइड काम करेंगे। ठीक है, ऊपर के लिए मैंने क्या बताया कि जब तक 420 नहीं तोड़ेगा तब तक हम लोग 480 के लिए काम नहीं करेंगे। ठीक है, बड़ा गैप अप अगर खुलती है, मान लीजिए मार्केट 420 के ऊपर ही खुलती है, तो हम लोग उस सिनेरियो में क्या करेंगे ना कि जब तक मार्केट यहाँ पे 520 के ऊपर नहीं निकलती, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, 50 पॉइंट की बात रहेगी। अगर मार्केट गैप अप खुलती है, जब तक 520 को नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग और ऊपर का कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। और बड़े गैप डाउन के सिनेरियो में कैसे रहेगा, मान लीजिए बड़ा गैप डाउन खुलती है, है ना, थ्री फिफ्टी थ्री ट्वेंटी के नीचे चलना शुरू होती है, तब हम लोग यहाँ पे पुट की कोई भी पोजीशन बनाएंगे, अदरवाइज नहीं बनाएंगे, ठीक है। और गैप अप खुल के मार्केट नीचे आना शुरू होती है तो आज की जो क्लोजिंग है, ठीक है, आज की क्लोजिंग के नीचे आती है, तब हम लोग यहाँ पे अगेन पुट की पोजीशन बना सकते हैं। और गैप गैप डाउन खुल के मार्केट ऊपर चलना शुरू होती है तो अगेन जब तक 420 नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग कॉल की पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो यही हमारा निफ्टी का व्यू है। आप इस वीडियो को अच्छे से बार बार रिपीट करके सुनिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से और समझ में आएगा कि हमने किस तरह के लेवल्स इसमें आपको बताए हैं और एंट्री आपको कैसे लेनी है, ठीक है। चलिए बैंक निफ्टी देख लेते हैं। ये देखिए अगेन हमने क्या कहा था, देखिए बैंक निफ्टी गैप डाउन खुली, गैप डाउन खुलने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे लगभग लगभग 200 के पास से मार्केट ने बाउंस लिया। मैंने कहा था बाउंस ऑन सेल है, ठीक है। तो मार्केट ने यहाँ फर्स्ट टेन मिनट्स में बाउंस लिया, उसके बाद आप देखेंगे कंटिन्यू यहाँ पे सेलिंग मिली। और हमने क्या कहा था कि आप देखेंगे प्रीवियस वीडियो में मैंने कहा था कि 200 टूटेगा तो 100, 100 टूटेगा तो हमको वो 950 तक के टारगेट आराम से देखने को मिलेंगे। और एग्जैक्ट आप देखें 950 से ही मार्केट ने बाउंस लिया। आज हमारे जो डाउन साइड का लेवल था वो पूरा पूरा अचीव हुआ 950 तक। 950 के बाद मार्केट ने एक वन वे रिकवरी पकड़ी और अभी जो मार्केट की सिचुएशन है वो लगभग लगभग पॉजिटिव दिख रही है, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस डे के हाई के आसपास मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दी है लगभग 400 के आसपास, ठीक है। तो ये एक पॉजिटिव क्लोजिंग मानी जाएगी, ठीक है। तो आगे हमको कैसे ट्रेड करना है, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, ठीक है, फ्लैट खुल करके मार्केट जब तक 600 को नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग कॉल की पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि 500 से लेके 600 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है, ठीक है। हम डेटा में भी देख लेते हैं। अगर मैं बैंक निफ्टी का डेटा दिखाऊं आपको, ये देखिए, ठीक है, बैंक निफ्टी में अगर आप देखेंगे 43,500 पे हमको सबसे बड़ा ओआई दिखता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है 43,500, ठीक है। और पुट साइड हमको सपोर्ट कहाँ दिखता है, अगेन हमें जो बड़ा सपोर्ट दिखता है वो लगभग 43,200 और फिर 43,000 पे एक बड़ा सपोर्ट दिखता है। तो चार्ट में हम अगर हम देखें, ये देखिए हमने पहले से रेजिस्टेंस ड्रॉ करके रखा हुआ है, सपोर्ट भी 43,200 टूटेगा तो 43,100, 100 के बाद सीधे 950 तक हम लोग देख सकते हैं। स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस कहाँ दिख रहा है हमको, 500 पे, 43,500 पे हमको एक रेजिस्टेंस दिख रहा है, है ना।
तो जब तक मार्केट 600 को नहीं तोड़ेगा तब तक हम लोग कॉल की पोजीशन नहीं बनाएंगे बैंक निफ्टी में, ठीक है। भले 500 को तोड़ के 600 तक जाने दीजिए, कोई बात नहीं। अगर यहाँ तक मार्केट 600 को भी तोड़ देगी ना तो मार्केट फिर ओवरऑल पॉजिटिव हो जाएगी, तो हमको इजीली और कॉन्फिडेंट वाला ट्रेड मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे 500 भी दिख रहा है, 5-10 मिनट में टूट रहा है, है ना, फिर यहाँ 550 तक जाएगा, 600 तक जाएगा, वहाँ से रिजेक्शन आएगा, तो वैसे में लॉस हो सकता है, ठीक है। तो क्लियर कट 600 को टूटने टूटने दीजिएगा, उसके बाद ही हम यहाँ पे कॉल की कोई भी पोजीशन बनाएंगे बैंक निफ्टी में। तो यही हमारे लेवल है। बड़ा गैप अप खुलता है, गैप अप खुलने के सिनेरियो में 600 के टूटने का वेट करिएगा, तभी हम कॉल की पोजीशन में जाएंगे। और गैप अप खुल करके आज की क्लोजिंग को अगर मार्केट तोड़ती है, ये जो लास्ट स्विंग बना हुआ है ये देखिए कौन सा है, अगेन forty two forty three thousand six hundred and fifty, ठीक है, सॉरी थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी के नीचे अगर मार्केट चलना शुरू होती है तो हम लोग यहाँ पे नीचे के लिए पोजीशन बनाएंगे। टारगेट लेवल हमने शेयर किया हुआ है, इन्हीं लेवल तक हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। बड़ा गैप डाउन खुलने के सिनेरियो में अगेन मार्केट अगर मान लीजिए बड़ा गैप डाउन खुलती है 200 के आसपास, तो अपन नेक्स्ट लेवल के टूटने का वेट करेंगे, ना कि यहाँ पे 200 टूट रहा है तो हम लोग तुरंत पुट के पोजीशन बना के नहीं बैठेंगे। गैप डाउन खुलता है तो 43,100 टूटने का वेट करिएगा। और अगर गैप डाउन खुल करके मार्केट रिकवर होती है, ठीक है, रिकवर होने के सिनेरियो में अगेन आज की जो क्लोजिंग है उसके ऊपर मार्केट निकलती है, तब हम लोग यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाएंगे, ठीक है गाइज। वीडियो को अच्छे से रिपीट करके ध्यान से सुनिएगा ताकि आपको लेवल समझ में आए और एंट्री कैसे लेनी है आपको वैसे भी समझ में आ जाएगा। आप आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं लाइव सिनेरियो मार्केट के लिए। यहाँ पे हम चार्ट से रिलेटेड, स्टॉक से रिलेटेड शेयर करते रहते हैं, जिससे आपको ट्रेड लेने में आसानी होगी, ठीक है guys. Thank you very much. Channel को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और भी लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि इसी तरह की लर्निंग हम बाकी लोगों तक भी पहुंचा सकें। Thank you very much.